जै मातल लचमी की लचमी पूजन का शुमुर्थ कब का है और किशुमुर्थ में लचमी पूजन करना चाहिए जिससे लचमी का वाज से आपके घर्म हो और दरिद्धा दूर हो वेदिंग पंचाइंग के नुसार हिंदु धर्म में ब्रत तुहार उद्या तिति के आधार पर ते किया जाता है दिवाली की पूजा दिन ढ़लने के वाद याने की प्रदोस काल में की जाती है जब ब्रेसन लगन या इस्थरन लगन पिर्चलित हो दिवाली पूजान वेदिक मानेतां के अनुसार ब्रदोस काल में सर्वस्थ सेष्ट होती है इस मूर्थ में पूजा करने से गरमेल अच्मी का वास होता है और धरिद्रता दीरे दीरे खतम हो जाती है चलिए क्या है पंचाइंग के अनुसार अब की बार दीवाली पूजयन का श्मूर्थ जानेंगे विस्तार से लेकिन उसे पूर्व आपसे निविदन है कॉमेंट बॉक्स को खाली ना छोड़ें कॉमेंट बॉक्स में जै माता लजमी की जरूल के माता की किर्पा आप पर सदेव बनी रहेगी बेदिंग पंचाइंग के अनुसार दीवाली यानि के कार्थिक मार्ष के अमावश से तिति को मनाए जाती है और 31 सक्टूंबर दोजार चोबीस को ये तीन बज कर बामार मिट स से शुरू होगी यानि कि लगबग 31 सक्टूंबर को श्याम को चार बजे के बाद अमावश से तिति प्रारम हो जाती है अलाकि तिति का समापन 1 नवबबब को श्याम को 6 बच कर 16 मिनट पार यानि कि लगबग 6 बजे जो अमावश से तिति समाप्त हो जाएगी ऐसे में सार आपको सर्फिस्ट मूर्थ के बारे में बताते हैं तो फिर्दोसकाल की सुरुवात 31 सक्टूंबर को श्याम को 5 बच कर 36 मिनट से होगी यानि कि साड़े 5 बजे से लगबग फिर्दोसकाल प्रारम हो जाएगा वहीं ये 8 बच कर 11 मिनट तक या यू कह सब 8 बजे तक ये प्रारम हो जाएगा वहीं बिर्शब लगन की बात करें क्योंकि प्रारम बिर्शब लगन में लचमी माता का पूजन सर्फिस्ट माना जाता है इस दिन बिर्शब लगन की सुरुवात है जो श्याम को 6 बच कर 25 मिनट से होगी और जो की रात को 8 बच कर 20 मिनट तक रहेगा तो ये दोनों लगन ये दोनों मूर्थ जब एक मूर्थ में मिल जाते हैं यानि कि हम बात करते हैं 8 बच कर 20 मिनट तक दोनों मूर्थ रहेगे इन दोनों मूर्थों की एक साथ सुरुवात 6 बच कर 25 मिनट से रहेगी तो 6 बच कर 25 मिनट से लेकर 8 बच कर 20 मिनट के मद्य ल पिर से बता देता हूं लचमी पूजन का सर्फेश मूर्थ है 31 सक्टुम्बार को स्याम कोई 6.5진짜 अब की घर में निवास करेगी आषा करता हूं लचमी पूजन पूजन आपको फ्टार विस्तार से मिली होगी